नमस्कार साथियों, आज हम चर्चा करेंगे दिल्ली स्थित लाल किला के बारे में। भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित लाल किला देश की आन बान शान और देश की आज़ादी का प्रतीक है। यह भारत के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है। लाल किला के सौंदर्य, भव्यता और आकर्षण को देखने दुनिया के कोने-कोने से लोग आते हैं और इनकी बनावट और अनूठी वास्तुकला की प्रशंसा करते हैं। लाल किला दिल्ली के ऐतिहासिक इमारत पुरानी दिल्ली में स्थित लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। किले को लाल किला इसकी दीवारों के लाल रंग के कारण कहा जाता है। किले के निर्माण काम की शुरुआत मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा 1638 ईस्वी में कराई गई थी। भारत के इस भव्य लाल किले का निर्माण काम 1648 ईस्वी तक करीब 10 साल तक चलता रहा। लाल किले का डिजाइन मुगल काल के प्रसिद्ध वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी ने किया था। लाल किला लगभग 250 एकड़ जमीन में फैला हुआ है। इस ऐतिहासिक किले को वर्ष 2007 में यूनेस्को द्वारा एक विश्व धरोहर स्थल में चयनित किया गया था। यह किला मुगल बादशाहों का न सिर्फ राजनीतिक केंद्र था, बल्कि यह औपचारिक केंद्र भी हुआ करता था, जिस पर करीब 200 सालों तक मुगल वंश के शासकों का राज रहा। देश की जंग आज़ादी का गवाह रहा लाल किला मुगलकालीन वास्तुकला, सृजनात्मकता और सौंदर्य का अनुपम और अनूठा उदाहरण है। 1648 ईस्वी में बने इस भव्य किले के अंदर एक बेहद सुंदर संग्रहालय भी है। यह शानदार किला दिल्ली के केंद्र में यमुना नदी के तट पर स्थित है, जो कि तीनों तरफ से यमुना नदी से घिरा है, जिसके अद्भुत सौंदर्य और आकर्षण देखते ही बनता है। लाल किला शाहजहां द्वारा बनाए गए सभी किलों में बेहद आकर्षक और सुंदर बनाने के लिए शाहजहां ने 1638 ईस्वी में अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली कर लिया था और फिर पूरी तल्लीनता से इस किले के निर्माण में ध्यान देकर इसे और भव्य और आकर्षक रूप देने का प्रयास करते रहा। इस भव्य किला बनने की वजह से भारत की राजधानी दिल्ली को शाहजहानाबाद कहा जाता था। साथ ही यह शाहजहां के शासनकाल की रचनात्मकता का मिसाल माना जाता था। मुगल सम्राट शाहजहां के बाद उनके बेटे औरंगजेब ने इस किले में मोती मस्जिद का भी निर्माण कराया था। वहीं सत्रहवीं शताब्दी पर जब लाल किले पर मुगल बादशाह जहांदार शाह का कब्जा हुआ, तब करीब 30 साल तक लाल किला बिना शासक का रहा था। इसके बाद नादिर शाह ने लाल किले पर अपना शासन चलाया।
उसके बाद 18वीं सदी में अंग्रेजों ने लाल किले पर अपना कब्जा जमा लिया और इस किले में जमकर लूटपाट की। भारत की आज़ादी के बाद सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इस पर तिरंगा फहराकर देश को एक नया संदेश दिया। वहीं आज़ादी के बाद लाल किले का इस्तेमाल सैनिक प्रशिक्षण के लिए किया जाने लगा और फिर यह एक प्रमुख पर्यटन स्थल के रूप में मशहूर हुआ। लाल किले में उच्च स्तर की कला एवं विभूषक कार्य दृश्य है। यहाँ की कलाकृतियाँ फारसी, यूरोपीय और भारतीय कला का संश्लेषण है, जिसका परिणाम विशिष्ट एवं अनुपम शाहजहांशाही शैली था। सन 1913 में इसे राष्ट्रीय महत्व के स्मारक घोषित किया गया था। इसकी दीवारें काफ़ी सुंदरता से तराशी गई हैं। ये दीवारें दो मुख्य द्वारों पर खुली है, दिल्ली दरवाज़ा एवं लाहौर दरवाज़ा। लाहौर दरवाजे इसका मुख्य प्रवेश द्वार है। इसके अंदर एक लंबा बाजार है, चट्टा चौक, जिसकी दीवारें दुकानों से कतारित हैं। इसके बाद एक बड़ा खुला स्थान है, जहां यह लंबी उत्तर दक्षिण सड़क को काटती है। यही सड़क पहले किले को सैनिक एवं नागरिक महलों के भागों में बांटती है। इस सड़क का दक्षिणी छोर दिल्ली गेट पर है। लाल किले के अंदर बने कुछ मशहूर स्थान भी हैं, जिसके कारण इसकी खूबसूरती और बढ़ गई है। लाल किले के अंदर नक्कर खाना है। नक्कर खाना लाहौर गेट से चट्टा चौक तक आने वाली सड़क से लगे खुले मैदान के पूर्वी ओर बना हुआ है। यह संगीतज्ञों हेतु बने महल का मुख्य द्वार है। दीवाने आम, इस गेट के पार एक और खुला मैदान है, जो मूलतः दीवाने आम का प्रांगण हुआ करता था। दीवाने आम यह जनसाधारण हेतु बना एक बृहद प्रांगण था। एक अलंकृत सिंहासन का छज्जा दीवान की पूर्वी दीवार के बीचों बीच बना था। यह बादशाह के लिए बना था और सुलेमान के राज सिंहासन की नकल ही करता था। नहरे बहिसत राजगद्दी के पीछे की ओर शाही निजी कक्ष स्थापित है। इस क्षेत्र में पूर्वी छोर पर ऊंचे चबूतरों पर बने गुंबदाकार इमारतों की कतार है, जिनसे यमुना नदी का किनारा दिखाई पड़ता है। ये मंडप एक छोटी नहर से जुड़े हैं, जिसे नहरे वहीसत कहते हैं, जो सभी कक्षों के मध्य से जाती है। किले के पूर्वोत्तर छोर पर बने शाह बुर्ज पर यमुना से पानी चढ़ाया जाता है, जहां से इस नहर को जल आपूर्ति होती है।
इस किले का परिरूप कुरान में वर्णित स्वर्ग या जन्नत के अनुसार बना है। महल की परियोजना मूल रूप से इस्लामी रूप है, परंतु प्रत्येक मंडप अपने वास्तु घटकों में हिंदू वास्तुकला को प्रकट करता है। लाल किले का प्रसाद शाहजहां शाही शैली का उत्कृष्ट नमूना प्रस्तुत करता है। लाल किले के अंदर एक महल है जिसे जनाना कहा जाता है। महल के दो दक्षिणावर्ती प्रसाद महिलाओं हेतु बने हैं, जिन्हें जनाना कहते हैं। मुमताज महल जो अब संग्रहालय बना हुआ है एवं रंग महल जिसमें स्वर्णिम मंडित नक्काशीकृत छतें एवं संगमरमर सरोवर है, जिसमें नहरें वहिसत से जल आता है। खास महल दक्षिण से तीसरा मंडप है खास महल। इसमें शाही कक्ष बने हैं। इसमें राजसी शयन कक्ष, प्रार्थना कक्ष, एक बरामदा और मुशम्मन बुर्ज बने हैं। इस बुर्ज से बादशाह जनता को दर्शन देते थे। दीवाने खास दीवाने खास जो राजा का मुक्त हस्त से सुसज्जित निजी सभा कक्ष था। यह सचिवीय एवं मंत्रिमंडल तथा सभासदों बैठकों के काम आता था। अगला मंडप था हमाम, जो कि राजसी स्नानागार था एवं तुर्की शैली में बना है। इसमें संगमरमर में मुगल अलंकरण एवं रंगीन पाषाण भी जड़े हुए हैं। मोती मस्जिद, हमाम के पश्चिम में मोती मस्जिद बनी है। यह सन सोलह सौ उनसठ में बनाई गई थी, जो औरंगज़ेब की निजी मस्जिद थी। यह एक छोटी तीन गुंबद वाली तरासे हुए श्वेत संगमरमर से निर्मित है। इसका मुख्य फलक तीन मेहराबों से युक्त है एवं आँगन में उतरता है, जहाँ फूलों का मेला है। हयात बख्श बाग, इसके उत्तर में एक बृहद औपचारिक उद्यान है जिसे हयात बख्श बाग कहते हैं। इसका अर्थ है जीवनदायी उद्यान। यह दो कुल्याओं द्वारा विभाजित है। एक मंडप उत्तर दक्षिण कुलिया के दोनों छोरों पर स्थित है एवं तीसरा बाद में अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वारा 1842 में बनाया गया था। उन्नीस में भारत के आज़ाद होने पर ब्रिटिश सरकार ने यह परिसर भारतीय सेना के हवाले कर दिया। तब से यहाँ सेना का कार्यालय बना हुआ था। 22 दिसंबर 2003 को भारतीय सेना ने छप्पन साल पुराने अपने कार्यालय को हटाकर लाल किला खाली किया और एक समारोह में पर्यटन विभाग को सौंप दिया। इस समारोह में रक्षा मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस ने कहा कि सशस्त्र सेनाओं का इतिहास लाल किले से जुड़ा हुआ है।
और अब हमारे इतिहास और विरासत के एक पहलू को दुनिया को देखने का समय आ गया। तो साथियों, आज हमने आपसे दिल्ली स्थित लाल किला के बारे में जानकारी दी। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही आपकी जो भी कमेंट हो हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें।